Hey Guys, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे India to Maldives cheapest flights के बारे में। एंड इसके ऊपर मैंने एक और वीडियो डाला था लेकिन वो बहुत पुराना हो गया है, तो ये उसका एक अपडेटेड वीडियो है। एंड इस वीडियो में हम इंडिया के कुछ मेजर एयरपोर्ट से मालदीव्स की कैपिटल सिटी माले तक की चीपेस्ट फ्लाइट्स के बारे में बात करेंगे। So hey guys, welcome back to our channel Roam with Rivera. This is your host Nixon Rivera and let's start our today's video. तो गाइस, चीपेस्ट फ्लाइट्स के बारे में बात करने से पहले हम कुछ बकवास की बातें कर लेते हैं जो आप में से सेवेंटी परसेंट लोगों को ऑलरेडी पता होगा। तो सबसे पहले रिक्वायरमेंट्स के बारे में बात कर लेते हैं कि आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए होंगे मालदीव्स जाने के लिए। तो मालदीव्स इंडियन को तीस दिन का free visa on arrival facility provide करता है एंड उसके लिए आपको चाहिए होगा अपना passport with at least one month of validity and two empty pages और आपका कंफर्म फ्लाइट रिटर्न और Onward Flight Ticket guys. अब यहाँ पर थोड़ा ध्यान दो, अगर आप रिटर्न इंडिया ही आ रहे हो तो आप इजिली आ सकते हो, बट अगर आप इंडिया से मालदीव्स गए हो एंड मालदीव से ऑनवर्ड किसी दूसरे कंट्री में जा रहे हो तो आपके पास उस कंट्री का वीज़ा होना चाहिए जहां आप मालदीव से ऑनवर्ड जाओगे, या फिर अगर वो कंट्री वीज़ा फ्री है या visa on arrival देती है तो वीज़ा की ज़रूरत नहीं है। और आपको चाहिए होगा prepaid confirm hotel bookings guys and proof of sufficient funds to support your entire stay in Maldives. और आपको आपको वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट चाहिए होगा एंड लास्ट में आपको एक हेल्थ डिक्लेरेशन फॉर्म फिल करना होगा IMUGA की वेबसाइट पर जाके। एंड IMUGA का फॉर्म कैसे फिल करते हैं इसके बारे में मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, आप यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं कि Maldives IMUGA form roam with Rivera and उसके उसको देख के आप अपना IMUGA का फॉर्म भर सकते हैं। एक और चीज़, मालदीव जाने के लिए हमको ते, तेरह मार्च दो हज़ार बाईस के बाद से कोई R T P C R test लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। एंड जब आप मालदीव से इंडिया वापस आओगे तो आपको एयर सुविधा पोर्टल पर जाकर रजिस्ट्रेशन करना होगा एंड अपने फ़ोन में आरोग्य सेतु ऐप डाउनलोड करके रखना होगा गाइस आते समय। तो ये सारे रिक्वायरमेंट्स थे आपको मालदीव में एंटर करने के लिए गाइस। अब एक और चीज़, मालदीव में एंटर करने के बाद क्या क्या होगा, तो सबसे पहले आपको वहाँ पर प्रॉपर मास्क लगाना है, सैनिटाइजर आपके पास होना चाहिए, डिस्टेंस मेंटेन करना है। उसके बाद आपको थर्मल स्क्रीनिंग से गुजरना होगा, फिर आपको visa on arrival लेना होगा एंड उसके लिए ऑफिसर्स आपसे कुछ क्वेश्चन पूछ सकते हैं एंड जो रिक्वायरमेंट रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स है वो लोग आपका चेक करेंगे इमिग्रेशन ऑफिसर्स। एंड एक बात बताना मैं भूल गया कि जैसे इंडिया में आरोग्य सेतु ऐप है वैसे ही मालदीव्स में ट्रेसकी करके एक ऐप है, तो इस ऐप को आपको वहां जाके डाउनलोड करना पड़ेगा गाइस। इसको आप ऐसे समझ सकते हो कि इंडिया का air Suvidha form is equals to Maldives का IMUGA Form एंड इंडिया का Aarogya Setu app is equals to Maldives का ट्रेसकी ऐप। तो ये सारी चीज़ करने के बाद आप एयरपोर्ट से निकलकर अपने होटल में चेक इन कर सकते हो। अब हम बात करेंगे cheapest flights from some major cities of India to the capital city of Maldives guys. तो यहाँ हम आ गए हैं अपने स्क्रीन पर एंड मेरे रिसर्च के अकॉर्डिंग इंडिया के तीन एयरपोर्ट से माले तक की डायरेक्ट फ्लाइट ऑपरेट हो रही है अभी के टाइम पर, जो कि है मुंबई, दिल्ली एंड बेंगलोर गाइस। तो सबसे पहले हम बात करते हैं मुंबई से माले की फ्लाइट्स के बारे में। तो जैसे कि आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हो, हमने मुंबई टू माले की फ्लाइट सर्च कर रखी है एंड डेट हमने डाला है twenty ninth of June and आज की डेट है ट्वेंटी सेकेंड ऑफ जून, मतलब कुछ दिनों के बाद की फ्लाइट है ये।
ये मुंबई से डायरेक्ट माले की फ्लाइट है and you can get this for as cheapest as eight thousand two hundred and seven rupees for one way guys. And उसके नीचे एयर इंडिया की भी फ्लाइट है फॉर रुपीज़ 8,420। अब मुंबई से माले की बात हो गई गाइस। अब हम बात करेंगे flights from Delhi to Male and ये थोड़ा एक्सपेंसिव हो जाता है एंड डेट भी मैंने बहुत बात का डाला है, मैंने डेट 17 का डाला हुआ है, तब जाके 14,500 में डायरेक्ट फ्लाइट मिल रही है। एंड ये गो फर्स्ट एयरलाइन की फ्लाइट है जो 10 बजे, सुबह 10 बजे दिल्ली से निकलेगी एंड लगभग 2 पी एम को माले पहुंच जाएगी गाइज। और अगर आपको 2-3 हज़ार बचाने हैं तो आप डायरेक्ट दिल्ली से मुंबई जाओ और मुंबई से माले जाओ, ऐसा करके आप थोड़े पैसे बचा सकते हैं। Lastly talking about flights from Bangalore to Male, यहाँ से भी आपको मालदीव्स की डायरेक्ट फ्लाइट मिल जाएगी by Go First airline guys. And IndiGo भी ऑपरेट करती है लेकिन उसका रेट यहाँ पे ज़्यादा दिखा रहा है। तो बेंगलोर से आपको लगभग तेरह हज़ार छः सौ रुपीज़ में मालदीव्स तक की फ्लाइट मिल जाएगी डायरेक्ट वाली। तो मुंबई से आपको सबसे चीपेस्ट फ्लाइट मिलेगी, फिर बेंगलोर से, फिर दिल्ली से, लेकिन आपको दिल्ली से सस्ता भी पड़ जाएगा अगर आप मुंबई से ट्रांजिट करके जाते हो। तो ये थी गाइस फ्लाइट्स के बारे में इन्फॉर्मेशन एंड बाकी एयरपोर्ट्स के बारे में मैंने इसलिए इस वीडियो में बात नहीं किया है क्योंकि मान लो आपको कोलकाता या अहमदाबाद से मालदीव जाना है तो आप डायरेक्ट जा नहीं सकते एंड आपको पहले इन तीन मेजर एयरपोर्ट्स पर ही आना होगा, तभी आप, आपको मालदीव की फ्लाइट मिलेगी। इसलिए इन्हीं तीन एयरपोर्ट्स के बारे में ही हमने इस वीडियो में डिस्कस किया है। तो गाइस अब हमने फ्लाइट्स के बारे में बात कर ली एंड रिक्वायरमेंट्स के बारे में भी मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है guys. So I hope that you have got any kind of information from this video and share this video to everyone whom you think it might be useful for them guys. Thanks for watching and have a good day.